नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तांत्रिक ग्रंथों में कई ऐसे प्रयोगों के बारे में बताया गया है जिनकी मदद से असंभव कार्य को भी संभव बनाया जा सकता है। इन प्रयोगों में विशेष पौधे, पूजा सामग्री, फल तथा अन्य चीज़ों का उपयोग होता है। तंत्र के अनुसार नींबू तथा लौंग के टोने टोटके द्वारा जीवन की कई समस्याओं को एक झटके में खत्म किया जा सकता है। यदि घर में किसी बच्चे या बड़े व्यक्ति को बुरी नज़र लग जाए तो उसके सिर से पैर तक सात बार नींबू को वार लें। इसके बाद उसी नींबू को चार टुकड़े करके किसी सुनसान स्थान या किसी तिराहे पर फेंक दें। ध्यान रखें, नींबू के टुकड़े फेंकने के बाद पीछे ना देखें और सीधे घर आ जाएं, नज़र तुरंत दूर हो जाएगी। यदि किसी व्यक्ति का व्यापार ठीक से नहीं चल रहा है तो उसे शनिवार के दिन नींबू का तांत्रिक उपाय करना चाहिए। इस उपाय के अनुसार एक नींबू को दुकान की चारों दीवारों से स्पर्श कराएं। इसके बाद नींबू को चार टुकड़ों से अच्छे अच्छे काट लें और चौराहे पर जाकर चारों दिशाओं में नींबू का एक एक टुकड़ा फेंक दें। इससे दुकान व्यापार स्थल की निगेटिव एनर्जी नष्ट हो जाएगी। घर की नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने के लिए घर में नींबू का पेड़ लगाएं। नींबू के पेड़ से आसपास का वातावरण सकारात्मक ऊर्जा से भरपूर रहता है। इसके साथ ही नींबू का पेड़ घर में लगाने से घर का वास्तु दोष भी दूर होता है। प्रचलित मान्यता के अनुसार अगर सुई लगा नींबू किसी बीमार के सिर पर से सात बार वार कर चौराहे पर रख देना चाहिए। चौराहे से जाते हुए जो व्यक्ति उस नींबू को पार कर चला जाएगा या उसे स्पर्श करेगा तो बीमार व्यक्ति की सारी बीमारी उसको लग जाती है। यदि कोई व्यक्ति अचानक ही बीमार हो जाए तथा उस पर दवाओं का कोई असर ना हो तो इसके लिए भी नींबू का उपाय करना चाहिए। ऐसी स्थिति में एक साबुत नींबू के ऊपर काली स्याही से तीन सौ सात लिख दें और उस व्यक्ति के ऊपर उल्टी तरफ से सात बार उतारें। इसके पश्चात उसी नींबू को चार भागों में इस प्रकार से काटें कि वह नीचे से जुड़े रहें और फिर उसी नींबू को घर से बाहर किसी निर्जन स्थान पर फेंक दें। इस उपाय को करने से पीड़ित व्यक्ति चौबीस घंटों के अंदर ही स्वस्थ हो जाएगा। अगर आपको कड़ी मेहनत के बाद भी बार-बार असफलता मिल रही है तो नींबू का एक छोटा सा उपाय आपके सारे काम बना देगा। इसके लिए आप एक नींबू और चार लौंग लेकर किसी निकट के हनुमान मंदिर में जाएं। वहां हनुमान जी की प्रतिमा के सामने बैठकर नींबू के ऊपर चारों लौंग लगा दें। इसके बाद हनुमान चालीसा का पाठ करें। पाठ करने के बाद हनुमान जी से सफलता दिलवाने की प्रार्थना करें और इस नींबू को जेब में लेकर जाएं।
आपको निश्चित ही सफलता मिलेगी। ध्यान रखें, जब भी टोटका करने के बाद नींबू फेंकें तो पीछे मुड़कर कभी ना देखें, सीधे अपने घर की तरफ आ जाएं। नंबर दो, कभी-कभी रोड पर नींबू मिर्च पड़ी हुई दिख जाती है, किसी चौराहे या तिराहे पर कोई नींबू या नींबू के टुकड़े पड़े रहते हैं, तो ध्यान रखें उन पर हमारा पैर नहीं लगना चाहिए। दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं और ऐसी ही जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।